हम भोले नाथ की तुमको भक्तों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंठ भी जो कहलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम भोले नाथ की तुमको भक्तों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंठ भी जो कहलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भक्त जनों, आज हम भगवान भोले नाथ की कुछ कथाओं का बर्णन करेंगे पुराणों में इनके चमतकार की अनेकों ही कथाओं बर्णित हैं उन्ही पावन कथाओं में से हम आपको कुछ कथाओं सुनाएंगे आशा करते हैं, आप भगवान भोले नाथ की महिमा वर्णन सुनकर उनने प्राप्त करेंगे प्रिय भक्तों, भगवान भोले नाथ को महाकाल के नाम से भी जाना जाता है कहते हैं, भगवान भोले नाथ के महा मृत्युम जय मंत्र का जाब आए हुए काल को भी टालने में सक्षम है इसी प्रकार की एक कथा का हम सर्व प्रधम बणन करते हैं तो चलिए सुनते हैं भगवान भोले नाथ की ये चमतकारी कथा रिशी म्रिकंडु हुए है भक्तों शिव के भक्त महान और उनकी पतनी थी जिनका मरोधती थाना किन्दु अने को वर्षों तक उन्हेना संतान हुई पुत्र की प्राप्ति का उपाए वो खोज रहे कोई करने लगे है भोले नाथ की दोनों कठिन तपस्या एक ही पुत्र चाहे हो जाए मन में थी यही इच्छा भोले नाथ उनकी भक्ती से प्रसन है बड़े हुए साक्षत दर्शन आ करके पति पतनी को दे पति पतनी भोले के चर्णों में गिर जाते हैं पावन कठा सुनाते हैं महादेव और नील कंठ भी जो कहलाते हैं हम कठा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भक्त जनों भगवान भोले नाथ ने जब रिशीमर कंडू और उनकी पत्मी को दर्शन दिये तो दोनों ने भोले नाथ को साश्टांग प्रणाम किया भगवान भोले नाथ ने उन्हें वर्दान मांगने को कहा तब रिशीमर कंडू और उनकी पत्मी ने भगवान भोले नाथ से पुत्र प्राप्ती की इच्छा जताई भगवान भोले नाथ ने उन्हें दो विकल्प दिये एक कल्पायू बुद्धिमान पुत्र और दूसरा विरगायू मंद बुद्धी पुत्र रिशी ने भोले नाथ से बुद्धिमान पुत्र का ही वर्दान मांगा परिनाम स्वरू उन्हें बड़ा ही बुद्धिमान पुत्र प्राप्त हुआ जिसको पती पत्नी ने मारकंडे नाम दिया किन्तु भगवान भोले नाथ के वर्दान स्वरू उनकी आयू केवल सोला वर्षों की थी भोले नाथ ने दिया वर्दान तो असर दिखाया है परल पायू पुत्र रिशीम ने कंडु ने पाया है पति पतनी ने बार कंडे जिसे नाम दे दिया है पुत्थी मान बड़ा ही उनका पुत्र हो गया है जान गए मेरे अलपायू सोला वर्षों की है जब तक सास चलेगी शिव की करनी भक्ती है पुत्थी मान था मृत्यों के भैसे नाखब राया है भोल नाथ की भक्ती में बस ध्यान लगाया है सोला वर्ष फिर धीरे धीरे बीत ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो काल को देते टार शिव ही है महाकार जो काल को देते टार भक्त जनों जब रिशी मारकंडी ने जाना कि वो अलपायू है तो उन्होंने अपना सारा जीवन भगवान भोले नाथ की भक्ती में बिताने का निष्चे किया और सोला वर्षों तक भगवान भोले नाथ की कठिंत पस्या की सोला वर्ष पूर्ण होते ही यमराज उन्हे लेने आ जाते है तो रिशी मारकंडे भाग कर काशी पहुँच जाते है किन्तु यमराज ने उनका पीछा नहीं छोड़ा तो रिशी मारकंडे शिवलिंग से जाकर लिपट गए और भगवान भोले नाथ का अवाहन किया उनकी पुकार सुनकर भोले नाथ वहां स्वयम प्रकट हो गए और रिशी मारकंडे को अम्रित्व का वर्दान दे दिया ऐसे क्रिपालू है मेरे भोले नाथ जो अलपायू थे उनको भी अमर कर दिया है भोले नाथ की उनपर भक्तों ऐसी हुई दया है रिशी मारकंडे को अम्र भी ले जा नहीं सके है शमा या चनायम भी भोले नाथ से करते है माहम्रेंत्य उन्जे मंत्र की भक्तों ऐसी शक्ती है जाप करे तो आयकाल को टाल वो सक्ती है प्रकट स्वयम ही भोल नाथ ने मंत्र गी कर दिया है जो करते है जाप मंत्र का होती उन पे दया है महामरत्युन जे मंत्र की महिमा ऐसी बताते है आवन कथा सुनाते है महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते है हम कथा सुनाते है शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भगते जनो भगवान भोले नात है ऐसे वर्दानी है के थोड़ी सी भक्ती से ही प्रसन्न हो जाते है इन्हें प्रसन्न करने के लिए किसी विशेश पूजा की आवशक्ता नहीं सच्चे मन से की गई शन भर की भक्ती से ही भोले नात प्रसन्न हो जाते हैं और यदि सुमबार का व्रत किया जाएं तो भगवान भोले नात की विशेश क्रिपा प्राप्त होती है ऐसी ही एक पुराणिक कथा था अब हम यहां वर्णन करेंगे किसी समय में एक साहुकार शिव का भक्त हुआ पर संतान की प्राप्ती का ना सुख से प्राप्त हुआ सच्चे मन से करता था वो शिव की अराधना साहुकार की पून हुई ना किन्तू मनो का मना माता पारवती ने एक दिन फिर ये शिव से कहा है क्यों ना अब तक इसे पुत्र का आपने वर दिया है आप सदा ही स्वाबी भक्तों की विनती सुनते है सच्चे मन से आपकी साधना जो भी भक्त करते है क्यों नहीं पुत्र आप इनको फिर देना चाहते है पावन कथा सुनाते है महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते है हम कथा सुनाते है शिव ही है महाकार जो ताल को देते तार शिव ही है महाकार जो ताल को देते तार भक्तों माता पार्वती की बात सुनकर भोले नात कहने लगे हे देवी संगसार में हर प्राणी को अपने कर्मों का फल भोगना पड़ता है जिसके भाग्य में जो होता है वही उसे प्राप्त होता है किन्तु माता पार्वती कहने लगी भोले नात आपको इसकी इच्छा पून अवश्य करने चाहिए माता पार्वती की विंती पर भगवान भोले नात उस साहुकार को पुत्र प्राप्ति का वरदान देते है किन्तु साथ में ये भी कहते हैं कि इसकी आयू केवल बारहां वर्ष होगी साहुकार माता पार्वती और भगवान मोले नात के वारतालाप को सुन रहा था अतह वो ना तो बड़ा ही प्रसंद हुआ और ना ही दुखी पहले की भांती शांत चित्त होकर बोले नात की वक्ती में लगा रहा फिर साहुकार के घर में तो एक पुत्र का जनम हुआ है अलपा यू है किन्तु पुत्र साहुकार जानता है धीरे धीरे ग्यार वर्ष कप जब है पुत्र हुआ वित्या प्राप्त करने को उसे काशी में भेज दिया अपनी पत्नी के भाई को है सहुकार ने बुलाया ले जाओ इसे काशी में उसको इतना बताया रसे में मिले जितने ब्रामर जान दक्षिना देना और पुत्र की दीर घायू कावर भी मांग लेना सिदपुर्शों के वचन कभी कभी सत्य हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भत्त जनों साहुकार ने अपने साले को बहुत सा धन दे कर विदा किया और कहने लगा मेरे भुत्र को काशी में ले जाकर शास्त्रों की विद्या का ज्यान दिलवाएं रास्ते में आपको जितने भी ब्राम्भन मिले उन सब को उच्चे दान दच्छना देना और उनके चर्णों में वंदन करना किसी ब्राम्भन के मुख से यदी पुत्र को दिरगायू का वर्दान मिल जाए तो हमारी साधना पूरी हो जाएगी साहुकार के कहने पर मामा अपने भांजे को लेकर काशी की ओर चल दिया और चलते चलते दोनों एक नगर की सीमा पर रुख गए दोनों जिस नगरी में रुके थे उस दिन उस नगर के राजकुमार का विवाह था किन्तु राजकुमार एक आँख से काना था राजा ने जब साहुकार के पुत्र को देखा तो उसके मन में विचार आया क्यों ना इस लड़के को अपने पुत्र की जगा ले जाकर राजकुमारी को व्याह कर ले आँँ और बात में इनको बहुत सा धन देकर विदा कर दूँगा साहुकार के पुत्र को राजाने बुलवाया है और दूले का वेश पुत्र की जगा बनाया है राजा ने तो उनकों सारी बाते बताई है राजकुमारी की शादी धोखे से रचाई है साहुकार के पुत्र मिले कि बड़ी मानदारी दूलहन की चुनरी पर बाते लिख दी उसने सारी परदूलहन ने लिखा हूँ संदेश पढ़ लिया है राजकुमार के संग जाने से उसने मना किया है खाली हाथ ही सब बाराती लोट के आते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार धक्त जनों जब राजकुमार के जगा साहुकार के पुत्र को राजकुमारी से शादी के लिए फेरों पर बैठाया गया तो साहुकार के पुत्र ने दुल्हन की चुनरी पर लिख दिया कि तुम्हारा पती तो एक आँख से काना है और मुझे पल पूर्वक राजा ने अपने पुत्र की जगा बिठा दिया है जब दुल्हन ने अपनी चुनरी पर लिखी बाते पढ़ी तो सब कुछ जान गई और उसने अपने पिता को सब बाते बताई जब सब सच सामने आ गया तो बारात को खाली हाथ ही वापस लोटना पड़ा राजकुमारी के पिता ने सहुकार के पुत्र की मानदारी की खूब प्रशन सग और उसे बहुत सा धन दे कर काशी की और विदा किया मामा भांजा दोनों काशी नगरी में आए और यग के लिए अने को पंडित बुलवाए जानत थे की एक वर्ष का समय है उनके पास दिरघायू के लिए यग्य वो करवाने लगे खास यग्य हुआ सम्पून तो फिर पून आहूती दी एक वर्ष की जो सीमा थी वो भी बित गई साहुकार का पुत्र ये मामा से कहने लगा ना जाने मामा मेरा सर क्यों चक्रा रहा इतना कहते ही प्राण पखेरू भी उड़ जाते हैं आवन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भक्त जनों बारा वर्षों का समय पून होते ही साहुकार के पुत्र की मृत्यू हो गई उसके मामा अपने मृत भांजे को देखकर जोर जोर से विलाब करने लगे और उनका विलाब सुनकर माता पार्वती को बहुत ही दया आई वे कहने लगी हे नात आपको साहुकार के पुत्र के प्राण लोटाने होंगे वरना इसका मामा विलाब करते करते अपने प्राण त्याग देगा भगवान भोले नाथ को माता पार्वती की बात माननी पड़ी और साहुकार के पुत्र को प्राण वापस लोटा दिये भोले नाथ ने जिसे दिया अलपायू का वरदान माता पार्वती की विनती भोले नाथ गय मान आई हुई मृत्यू को भी भोले ने टाल दिया अलपायू को भोले नाथ ने दिरधायू किया और दर्शन भी मामा भाजा दोनों को दिये है दर्शन पाकर भोले नाथ के प्रसन वो बड़े हुए खुश नसीब है स्वयब ही भोले नाथ जो हमसे मिले बोला मामा अब तो अपने नगर की ओर चले फिर प्रस्थान वो अपने नगर को कर ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंठ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते तार शिव ही है महाकार जो ताल को देते तार भक्त जनों जब मामा और भांजा दोनों अपने नगर की ओर चले तो रास्ते में वही नगरी पड़ी जिस राजा की कन्या का सहुकार के पुत्र से विवहा कराया था राजा उनको देखते ही पैचान गया और अपने राज महल में ले गया राजकुमारी ने अपने पिता से कहा कि मेरा विवहा तो इस सहुकार के पुत्र के साथ ही हुआ है क्यों ना आप मुझे प्रसन्दा पूर्वक इसके साथ विदा कर दे राजा ने भी अपने कन्या की बात को सहर्ष स्विकार कर लिया साहुकार के पुत्र से फिर तो राजा कहने लगा मेरी पुत्र का आप के साथ ही संपन हुआ विवा पत्नी रूप में आप मेरी पुत्री को अपनाए मैं चाहता हूँ कर के विदाई से अपने घर ले जाए राजा ने जो विनती की तो उसने मानी है साहुकार के पुत्र की फिर वो बन गई रानी है राजा ने अपनी कन्या को बहुत साधन है दिया धूम धाम से राज कुमारी को है विदा किया फिर तो लोट के अपने नगर में वो आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार शिव ही है महाकार जो ताल को देते टार भत जनों इस प्रकार भगवान भोले नाथ की कृपा से साहुकार के पुत्र को दिरघायू के साथ साथ राजा की कन्या भी पत्मी के रूप में प्राप्त हुई ऐसे कृपालू है मेरे भोले नाथ जब वह अपने नगर में वापस आए तो साहुकार के पुत्र ने अपने माता पिता को सारी सच्चाई बता दी इतना सुनकर साहुकार भूले नहीं समाए और भोले नाथ की भक्ती में लीन हो गए भोले नाथ जीने से उन पर किरपा बरसाई सच्चे मन से जो भीन का नाम सुमिरते है सोमवार के बृत में यही कथा सुनी जाती है भोले नाथ की किरपा भक्तो बर हो जाती है भोले नाथ की कथा को सुनता हंस राजर लहन और चरनों में करता है सदान के वन्दन फौज सुरेश से लाखों भक्त भी शीश चुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं महादेव और नील कंथ भी जो कहलाते हैं हम कथा सुनाते हैं शिव ही है महाकार जो काल को देते टार